स्वागत है आप सभी का Successkey98 में। और आज का टॉपिक क्या है? आज का टॉपिक है नाउन। आ, मैं पूरा कवर अप करूंगा इस वीडियो में, हालांकि बहुत कम मिनट का यह वीडियो है, लेकिन आप पूरा देखना एक एक वीडियो, क्योंकि जो आने वाले एग्जाम है ना एरर्स के, उसमें आपको बहुत हेल्प करने वाला है, ठीक है ना। मैं सारे टॉपिक कराता रहूँगा। तो आज नाउन को मैं कोशिश करूँगा कि आप लोगों को अच्छे से समझा पाऊँ, लेकिन नाउन स्टार्ट करने से पहले आप एक चीज़ जान लें कि सेंटेंस क्या होता है। जैसे सेंटेंस बनाने के लिए हमको कम से कम दो वर्ड की ज़रूरत है, ठीक है। जैसे क्या है, I read, मैं पढ़ता हूँ, ठीक है। आई गो, मैं जाता हूँ। I read a book, ठीक है। अच्छा, जनरली दो वर्ड चाहिए I read sentence किसी भी वाक्य को बनाने के लिए। इसमें आई क्या है, सब्जेक्ट, और जो रीड वो क्या है, वो है हमारा वर्ब। तो इससे हम क्या समझे, किसी भी सेंटेंस बनाने के लिए दो चीज बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। वो क्या क्या, एक तो सब्जेक्ट और एक वर्ब। इसमें भी क्या है, ये सब्जेक्ट है और ये क्या है, वर्ब है, ठीक है। लेकिन जनरली जो सेंटेंस होता है वो ब-, दो वर्ड से नहीं होते, वो तो काफ़ी बड़ा होता है ना। जैसे I read a book, अब इसमें बहुत कुछ है, लेकिन आप याद रखना कि स-, एक क्या है, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट को छोड़कर बाकी जो सेंटेंस में वर्ड हैं बाकी वो क्या है, प्रेडिकेट। आप याद रखना, बच्चे में बहुत कुछ पढ़े होंगे लेकिन अभी आप भूल गए होंगे, तो आप आज फिर से मेमोराइज कर लो अच्छे से कि सेंटेंस अगर बहुत बड़ा है तो एक होगा हमारा सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट को छोड़कर बाकी सारे जो सेंटेंस में है वो उसे क्या बोलते हैं, प्रेडिकेट। तो ये आप सीख गए सेंटेंस किसे बोलते हैं। अब आते हैं हम नाउन पे। देखो, बचपन में तो हम लोग सीखे ही होंगे ना नाउन, संज्ञा किसे बोलते हैं, सभी को पता होगा, किसी वस्तु, स्थान, सामान या ऐसे बोलते होंगे। पर्सन, प्लेस एंड थिंग, सभी को पता है पर्सन, प्लेस एंड थिंग्स को NOUNS बोलते हैं। लेकिन NOUNS मतलब ये होता है कि आप जो सोच सकते हैं, जो भी इमेजिन कर सकते हैं, वो सब क्या है, नाउन। आप नॉर्मल तीन चीज याद रखना, क्या क्या, जो हम फील कर सकते हैं, जो टच कर सकते हैं, या फिर जो देख सकते हैं, वो सब क्या आएगा, सबको हम नाउन बोलेंगे, सब चीज को नाउन बोलेंगे, सभी चीज को। जैसे पर्सन मतलब ये नहीं कि आदमी, प्लेस मतलब ये नहीं कि स्थान, थिंग्स मतलब ये नहीं कि वस्तु, ये सब तो नाउन है ही, ये सब तो नाउन है ही आपका। लेकिन लव क्या है, नॉलेज क्या है, ये सब भी नाउन है। एयर, हवा, पानी, ये सब भी नाउन आएंगे आपको, इस सब को भी नाउन बोला जाता है। मैं क्या बोला, फील, टच और सी, ठीक है। जैसे देखिए एक सेंटेंस दिया हुआ है, the cat broke the toy. अब इसमें नाउन क्या है, कैट। टॉय क्या है, सामान, खिलौने, ये भी क्या है, नाउन। जैसे Jitendra made rice for the picnic, तो इसमें नाउन क्या हो गया, जितेंद्र। राइस क्या हो गया, राइस, ये भी क्या हो गया, ये भी आपका क्या है, ये भी नाउन है। और ये पिकनिक भी, पिकनिक स्थान, ये भी क्या होगा, ये भी आपका नाउन होगा, ठीक है। अब देखते हैं कि नाउन के कितने पार्ट है, ठीक है। अब देखिए नाउन में क्या क्या है, proper noun, common noun, collective noun, abstract noun. ऐसे नाउन बहुत सारे हैं, ठीक है ना, लेकिन जनरली आप ये चीज चार याद रखना, प्रॉपर, कॉमन, कलेक्टिव, एब्स्ट्रैक्ट। और मैं आज पूरा बताऊंगा कि एरर्स में आप क्या क्या गलती करते हो, क्या क्या गलती नहीं करते हैं, ठीक है ना। आप मैं पूरा आज एक्सप्लेन करूंगा। प्रॉपर, कॉमन, कलेक्टिव, एब्स्ट्रैक्ट, ये चार नाउन हो गए। अच्छा, प्रॉपर नाउन किसको बोलते हैं? नॉट इन जनरल, मतलब नॉट इन जनरल का मतलब कोई खास व्यक्ति को ही या खास ऑर्गेनाइजेशन, खास जगह, खास प्लेस, प्लेस को ही क्या बोलते हैं हम, प्रॉपर नाउन बोलते हैं। और ये प्रॉपर नाउन ऑलवेज स्टार्ट किससे होता है, आप ये याद रखना, कैपिटल लेटर, कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है हमेशा प्रॉपर नाउन। और कॉमन नाउन इन जनरल, मतलब किसी को भी कॉमन नाउन बोल सकते हैं जो खास व्यक्ति ना हो। देखो मैंने डिफरेंस भी बताया है कि डिफरेंस कैसे पहचाने, ये प्रॉपर ये कॉमन। जैसे हॉलीडे, हॉलीडे कॉमन है, लेकिन अगर छुट्टी होली की मिलती है, हो, होली की, तो हमारा ये क्या होगा, प्रॉपर खास है। और ये पहला वर्ड भी क्या होगा, कैपिटल होगा, हमेशा याद रखिएगा। जैसे लाइब्रेरी, लाइब्रेरी तो कॉमन है, बहुत सारी लाइब्रेरी हो सकती है, लेकिन सक्सेस की लाइब्रेरी ये क्या है, कॉमन है, और जो एस है वो क्या है, कैपिटल है। होली टेक्स्ट यानी कि ग्रंथ, किसी का भी ग्रंथ, मतलब कुरान, गीता, कुछ भी, बाइबल, लेकिन द गीता, जैसे ही मैं बोला द गीता, तो ये क्या है, ये क्या होगा, ये प्रॉपर होगा, प्रॉपर नाउन होगा। इसका पहला वर्ड क्या होगा, इसका पहला वर्ड होगा क्या, कैपिटल, ठीक है। अब देखते हैं, ऐसे देखिए नाउन बनाने के बहुत सारे रूल्स हैं, सिंगुलर और प्लूरल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है नाउन के चैप्टर में। देखिए, और जनरली हम क्या करते हैं, किसी भी NOUNS के एंड में एस जोड़ते हैं तो वो क्या होता है, सिंगुलर से प्लूरल। जैसे river, rivers, boat, boat, dog, dog का क्या होगा, सॉरी डॉग का होगा डॉग्स, चेयर, चेयर्स, ऐसे जनरली। लेकिन आप याद रखना सिंगुलर NOUNS, अगर सिंगुलर नाउन है और वो एंड किससे होता है, एंड विथ एस, आप ये कहीं लिख भी लिख भी सकते हो, नोट्स बना भी सकते हो, ठीक है ना, S X Z C H S H, तो उसके एंड में क्या आएगा, ई एस। एग्जाम्पल क्या है, bus, buses, wish, wishes, pitch, pitches. और सम सिंगुलर नाउन, ऐसे भी कुछ नाउन हैं जो एंड होते हैं किससे, कॉन्सोनेंट से, कॉन्सोनेंट से एंड होंगे पहले, तो देन वाई, कॉन्सोनेंट से एंड होते ही अगर लास्ट में वाई आए तो वो सिंगुलर से प्लूरल कैसे बनेगा, वाई को हटाकर आई ई एस बना देंगे। जैसे सिटी, देखो सिटी में एंड किससे हो रहा है, वाई से पहले कॉन्सोनेंट है और एंड किससे हो रहा है, वाई से, तो क्या हो गया, वाई कन्वर्ट हो गया सिटी में। डेजी, डेजेस, कंट्री, कंट्रीज, देख रहे हो ना।
और कुछ सिंगुलर से प्लूरल ऐसे भी हैं, देखो जैसे चाइल्ड, चाइल्ड का चाइल्ड नहीं कर सकते हैं, children, women, women, man, man, mouse, mice, देख रहे हो। और कुछ, और कुछ सिंगुलर ऐसे होते हैं, NOUNS ऐसे होते हैं जो कभी चेंज होते ही नहीं है, जैसे ship, ship, deer, deer, series का सीरीज ही रहता है हमेशा। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, तो आप भी ये याद रखना और इसका यूटिलाइजेशन आगे कैसे होता है आप ये भी देखना। जैसे ये क्या है, सिंगुलर है, cactus, cacti, fungus, fungi, oasis. Oasis का मतलब क्या होता है, जहां पानी सूखा रहता है, सूखा है वहां अचानक से पानी मिल जाए, इसका क्या है, ओएसिस, ठीक है। अब लेकिन देखिए, आ, कुछ नाउन ऐसे भी होते हैं जो हमेशा क्या रहते हैं, प्लूरल, हमेशा रहेंगे क्या, प्लूरल। देखो some nouns always in, always in plural form, जैसे सीजर, ट्राउजर्स, ठीक है ना, बहुत कुछ है, बहुत कुछ है, बिलोंगिंग, सराउंडिंग्स, पैंट्स, आर्चीव्स, ये हमेशा क्या होंगे, ये हमेशा क्या होंगे आपके, ये हमेशा वर्ड किस में आएगा, प्लूरल में। अगर लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात और अच्छा ट्रिक क्या है इस चीज के लिए, अगर आपको, अगर देखिए अगर मैं बोलूं I bought a T R O U S E a trouser, I bought a trouser, तो ये सही है। लेकिन अगर मैं मार्केट से एक ही ट्राउजर लेके आता हूं, एक ही ट्राउजर, अगर मैं मार्केट से एक ही ट्राउजर लेके आता हूं तो क्या करूंगा, अगर मैं मार्केट से एक ही ट्राउजर लाता हूं तो हमेशा याद रखना, जो इस चीज के लिए ना, अगर आपको दिखाना है कि एक ट्राउजर लेकर आ रहे हैं ना, तो आप ये यूज नहीं कर सकते हैं। इसके पहले आपको क्या यूज करना पड़ेगा, इसके पहले आपको कुछ ऐसा वर्ड यूज करना पड़ेगा जो इसको दिखलाए। जैसे I bought a pair of trousers, ये सही है। अब पेयर लगाना बहुत जरूरी है, ठीक है ना। जो ट्राउजर जो भी अपने आप में क्या है, प्लूरल है, और उसको हमको दिखाना कैसे है, एक में दिखाना है। जैसे मैं बोलूं I bought a, I bought a binoculars, मतलब कैमरा का सामान वन। अगर हमको बोलना है मैं एक लेकर आया हूं मार्केट से, तो अब क्या होगा, अ पेयर ऑफ लगाना बहुत जरूरी है, तब जाकर आपका वर्ड क्या होगा, हंड्रेड परसेंट करेक्ट होगा, अदरवाइज ये गलत हो जाएगा, ठीक है ना। अ पेयर ऑफ लगाना बहुत जरूरी है, ठीक है। अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर बच्चे इसमें ही गलती करते हैं, ये SSC CGL के एग्जाम में बहुत बार आ चुका है। जैसे यहाँ पर मैंने क्या बोला है, यहाँ पर आप अच्छे से लिखना और नोट्स भी कर लेना कहीं, और प्लीज़ इस वीडियो को शेयर और लाइक आप लोग बहुत करना, बहुत मेहनत की है इसके लिए स्पेशली। देखिए अगर सब्जेक्ट है सब्जेक्ट कोई विषय है तो वो किसमें यूज होगा? सिंगुलर में। अगर वो विषय ना होकर अगर वो थॉट, थॉट है, आपका सोच है, तो वो किसमें यूज होगा? ऐसा प्लूरल। कहने का मतलब है, देखिए पॉलिटिक्स, पॉलिटिक्स सब्जेक्ट भी हो सकता है और एक थॉट भी हो सकता है। अगर मैं बोलूं हिज पॉलिटिक्स इज और आर, क्या होगा इसमें? इंक्लाइंड टुवर्ड द बीजेपी। उसकी जो पॉलिटिक्स, जो उसकी पॉलिटिक्स है वो इंक्लाइंड किसके तरफ है, किसके तरफ उसका झुकाव है? बीजेपी के तरफ। तो यहाँ पॉलिटिक्स सब्जेक्ट की बात नहीं हो रही है, यहाँ उसकी थॉट की बात हो रही है। तो यूज क्या होगा? ऐसा प्लूरल, तो ये इज नहीं आएगा, क्या होगा? ये आर हमारा करेक्ट होगा, ठीक है। अब देखो सेकेंड, हिज इकोनॉमिक्स। अच्छा, इकोनॉमिक्स सब्जेक्ट भी होता है और फाइनेंशियल कंडीशन जो भी है वो भी होता है। तो हिज इकोनॉमिक्स इज और are based on a very good policy of RBI. उसकी जो इकोनॉमिक्स है वो आरबीआई के पॉलिसी के ऊपर क्या बेस्ड है। तो यहाँ पर इकोनॉमिक्स उसकी सब्जेक्ट की बात नहीं हो रही है, यहाँ बात हो रही है उसकी थॉट की, उसकी फाइनेंशियल कंडीशन की। तो ये इस नहीं आएगा, क्या आएगा? ये होगा आपका आर। अब देखो लास्ट लाइन में क्या लिखा हुआ है, आप बताओ। अब ये लास्ट लाइन में क्या लिखा हुआ है? Economics, economics is my favourite subject. तो यहाँ पर आप आर नहीं कर सकते, यहाँ पर इजी आएगा। क्यों? क्योंकि जो ये इकोनॉमिक्स की बात हो रही है ना, वो क्या है? वो सब्जेक्ट की बात हो रही है, सब्जेक्ट विषय की। तो economic is my, is my favourite subject is होगा। तो आप ये प्लीज याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कोई एक वर्ड है जो सब्जेक्ट और उसकी थॉट दोनों को इंडिकेट कर रही है, अगर उस सेंटेंस में सब्जेक्ट की बात हो तो सिंगुलर होगा, अगर थॉट की बात हो तो प्लूरल होगा, ठीक है। ये चीज आप प्लीज याद रखिएगा, भूलिएगा मत इस चीज को। अब देखिए कुछ नाउन ऐसे हैं जिसको हम हमेशा क्या करते हैं, जिसमें प्लूरल लगाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन फिर भी उसको ऐसा प्लूरल यूज करते हैं। पुलिस वाज और were chasing me last night, क्या होगा? जैसे एक और कैटल, कैटल मतलब क्या होता है? गाय, भैंस, बकरी, ये सब होता है। Are is grazing in the field, क्या होगा? पुलिस वाज और were chasing night is grazing in the field. इसको हम क्या कर सकते हैं? बहुत अक्सर बच्चे क्या बोलते हैं कि भैया ये गलत है। देखो पुलिस क्या होगा? पुलिस वेयर होगा, पुलिस वेयर। ये पुलिस को हमको बताने की जरूरत नहीं है कि एक पुलिस दो पुलिस। ये पुलिस ऐसा वर्ड है, कैटल ऐसा वर्ड है जो हमेशा ऐसे बहुत सारे वर्ड है जो उसको हमको प्लूरल बनाने की जरूरत नहीं है, वो ऑलरेडी अपने आप में क्या है, प्लूरल है।
प्लूरल है तो क्या होगा? Were, police were chasing me last night. Cattle are नहीं, इज नहीं होगा, ये क्या हुआ? Cattle are grazing in the field. गाय बकरी क्या है? चरते हैं किस कहां पर? फील्ड में, ठीक है। और देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये भी आप याद कर लेना। Definite numerical adjective is added before a noun it's become singular. कहने का मतलब ये है ना कि, और आपको एग्जाम में बहुत बार ऐसे क्वेश्चन मिले होंगे, डाउट आज क्लियर कर लो अपना। आई हैव 200 रुपीज, ये सेंटेंस क्या है? 100% क्या है? करेक्ट है, 100% करेक्ट है। क्यों? यहां पर आपका नाउन क्या है, किसको इंडिकेट कर रहा है? रुपीज। इसकी व्यवस्थ-, इसकी विशेषता क्या बतला रहा है कि ये 200 है, मतलब 200 है, ठीक है। और ये हमेशा इसको क्या बोलते हैं, इस चीज को न्यूमेरिकल एडजेक्टिव बोलते हैं। ये हमेशा कहाँ आता है? नाउन से पहले, रुपीज से पहले। और ये हमेशा क्या होगा? सिंगुलर होगा। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, आई हैव 200 एस लगा देंगे, वो जो एस नहीं आएगा, ठीक है। क्या बोले? डिफिनेट न्यूमेरिकल एडजेक्टिव, यानी कि ये इज एडेड, ये जुड़ेगा always before a noun, noun से पहले, और ये हमेशा क्या होगा? सिंगुलर। जैसे she has 5 dozen banana, she has 5 dozen banana, तो अब ये डजन में 5 है, लेकिन यहाँ पर एस नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि हमारा नाउन क्या है? बनाना, और इसकी विशेषता क्या बतला रहा है कि ये 5 डजन है, तो ये हमेशा किस में रहेगा? सिंगुलर में रहेगा, सो ये एस नहीं आएगा। सो इस चीज को आप प्लीज अच्छे से देख लेना, ठीक है। अब देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक। कलेक्टिव नाउन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज को आप प्लीज अच्छे से करना, please must watch. Collective noun मतलब क्या? ग्रुप में, समूह में बहुत सारा क्राउड है, इसको क्या बो-, क्या बोलेंगे? कलेक्टिव नाउन। जैसे a herd of cow, a swarm of ant, मतलब बहुत सारी चींटी, herd of cow, a range of mountain. अच्छा, माउंटेन कैसे होता है? बहुत सारा रेंज है माउंटेन का, बहुत सारा पहाड़ है एक साथ, तो क्या बोलते हैं? अ रेंज ऑफ माउंटेन। इसको क्या बोलते हैं? कलेक्टिव नाउन, ठीक है। लेकिन इसका कलेक्टिव नाउन करवाने का मेन मोटो ये है, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये क्या है? व्हेन सेंस ऑफ यूनिटी, अगर हमारा सेंस ऑफ यूनिटी यूनिटी है, अगर हमारे सेंस में यूनिटी है तो वो क्या होगा? एज अ सिंगुलर यूज होगा। लेकिन अगर सेंस में क्या है, सेपरेशन है, मतलब डिवाइड है, अलगाव है, अलगाव है तो क्या यूज होगा? प्लूरल। एग्जाम्पल देखकर क्लियर करते हैं तो हो सके आप लोगों का अच्छे से क्लियर हो जाए। देखो क्या दिया, द कमेटी वाज और were not happy with the decision. इसमें क्या आएगा? देखो मैंने क्या बोला, व्हेन सेंस ऑफ यूनिटी, अगर यूनिटी है तो क्या होगा? सिंगुलर, अगर सेपरेशन है तो प्लूरल। ये कमेटी है, ठीक है, कमेटी है, अब ये वाज होगा कि वेयर होगा? क्या बोला है कि committee was not happy with the decision. देखो कमेटी में 10% भी रह सकते हैं, एक कमेटी में 10% भी रह सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि 5 खुश हो, 5 खुश ना हो। ऐसा भी हो सकता है कि दस, दस में आठ खुश ना हो, दो ही खुश हो, कुछ भी हो, कुछ भी हो, लेकिन उनका डिसीजन क्या था, उनका डिसीजन जो है वो क्या है, वो कमेटी का डिसीजन मीटिंग में कुछ भी हुआ, लेकिन मीटिंग से बाहर आकर वो क्या बोले, उनका डिसीजन ये था कि वो हैप्पी नहीं है, वो हैप्पी नहीं है, उनका डिसीजन ये था। मतलब कमेटी का डिसीजन था कि वो हैप्पी नहीं है, मतलब क्या है, उनका डिसीजन एकता में था, मतलब पूरी कमेटी का डिसीजन है कि वो हैप्पी नहीं है, मतलब यूनिटी शो कर रहा है। तो ये क्या होगा, ये वेयर नहीं होगा, क्या बोले, जब यूनिटी आपको लगे तो क्या होगा, वाज होगा। अब देखो सेकंड सेंटेंस भी सेम है, लेकिन इसका ऑप्शन चेंज हो जाएगा। जैसे the committee was were told to raise their hand, committee was और were told to raise their hand, committee ने बोला कि अपने अपने हाथ खड़े कीजिए। जब अपने अपने की बात हो रहा है, told to raise their hand, जब अपने अपने की बात हो रहा है मतलब क्या, अलग अलग, अलग अलग अपने अपने हाथ, मतलब अलग अलग की बात हो रहा है कमेटी में। तो यहाँ पर क्या है, यहाँ डिवाइड, यहाँ सेपरेशन की बात हो रही है, प्लूरल, तो यूज क्या होगा, प्लूरल। तो यहाँ पर वाज नहीं आएगा, यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा आपका वेयर। तो इस चीज को आप अच्छे से समझो क्या बोल रहा है, ठीक है ना। The com, देखो सेंटेंस दोनों सेम है, लेकिन है क्या, दोनों में ऑप्शन अलग यूज हो रहा है। हम क्या बोल रहे हैं, जब सेंस ऑफ यूनिटी का तो क्या होगा, सिंगुलर। कहने का मतलब है कमेटी में, कमेटी क्या है, डिसीजन से खुश नहीं है, लेकिन कमेटी का डिसीजन कोई बाहर में आया, कमेटी में अंदर में दस परसेंट बीस परसेंट कितने भी पर्सन हो सकते हैं, लेकिन जब वो बाहर आए तो उनका डिसीजन क्या था, वो खुश नहीं है, मतलब डिसीजन यूनिटी में है। अब देखो कमेटी को बोला जा रहा है कि अपने अपने हाथ खड़ा कीजिए, लेकिन जब अपने अपने की बात हो रहे हैं तो क्या होगा, जब सेपरेशन है अलग अलग तो क्या होगा, प्लूरल। अब देखो अनकाउंटेबल नाउन, ये बहुत, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अनकाउंटेबल नाउन क्या, जिसे हम गिन नहीं सकते। Knowledge, hair, perfume, traffic, furniture, money. बहुत सारे बच्चे बोलेंगे भैया फर्नीचर तो आएगा ना, नहीं, फर्नीचर भी अनकाउंटेबल नाउन है, ठीक है। और etcetera. Before uncountable noun, uncountable noun के पहले हम ये सब यूज नहीं कर सकते, एरर्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। A few, many, a few, many, ये सब हम यूज नहीं कर सकते, ठीक है। मेनी दो बार हो गया था, ये सब चीज यूज नहीं कर सकते हम। अनकाउंटेबल नाउन से पहले यूज क्या कर सकते हैं, much, a little bit, little, much, ये दो, दो बार हो गया। एग्जाम्पल देखिए, मेनी मनी नहीं बोलते हैं, much money, a little bit trouble, trouble भी क्या है, प्रॉब्लम क्या है, अनकाउंटेबल नाउन है, गिन नहीं सकते प्रॉब्लम को। A little bit problem, a little bit confidence, confidence क्या है, कॉन्फिडेंस भी अनकाउंटेबल नाउन है, अ लिटिल बिट कॉन्फिडेंस। तो कहने का मतलब है अनकाउंटेबल नाउन से पहले much, a little bit, little ये सब यूज करेंगे, और ये सब यूज नहीं करेंगे। A few, many, a few ये सब यूज नहीं करेंगे। जैसे आपके पास दिया है he give me one information, He give me one information, ये दिया है आपके पास। अच्छा एक बात बताइए, कभी भी अनकाउंटेबल नाउन को अगर एक में दिखाना है, इंफॉर्मेशन का सिंगुलर है, ये इसका प्लूरल कुछ बन नहीं सकता। अब इंफॉर्मेशंस नहीं कर सकते, ये गलत होगा। इंफॉर्मेशन का हमेशा इंफॉर्मेशन ही होता है, ठीक है, और एक अनकाउंटेबल नाउन है। अगर अनकाउंटेबल, अगर उसको एक क्या इंफॉर्मेशन मिल रही है तो हमेशा याद रखिएगा अनकाउंटेबल नाउन के पहले अगर आपको एक में दिखाना है तो कम से कम एक चीज आपको क्या यूज करनी ही पड़ेगी अगर आपको अच्छे से दिखाना है तो। वो क्या, he give me a pieces of information, a pieces of, a bit of, ठीक है। अगर ये यूज नहीं कर सकते तो आपका अनकाउंटेबल नाउन क्या होगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। जैसे एग्जांपल ले लो, अगर मैं बोलूं he give me a pieces of information, यहां पर क्या होगा, अब यहां, यहां पर क्या आएगा, अ पीसेस आएगा, ठीक है। He give me a pieces of information, अगर इन अनकाउंटेबल नाउन को एक में दिखाना है तो क्या होगा, अ पीसेस आएगा। जैसे seven, seven hair are on the floor, सात हेयर है, लेकिन सात हेयर तो होता नहीं है ना। अगर हमको इसको दिखाना है अनकाउंटेबल नाउन में तो इसको क्या होगा, seven strand, seven strands of hair are on the floor. He is giving, giving me advice, इसका क्या होगा, वो हमें क्या एडवाइस दे रही है। He is giving me advice, he is giving me a little bit advice, a piece of advice, ये आप करेंगे तब आपका सही होगा। क्यों? क्योंकि ये अनकाउंटेबल नाउन से पहले आपको ये सब यूज करना पड़ेगा, अनकाउंटेबल नाउन से पहले, ठीक है। तो इस चीज को भी आप प्लीज अच्छे से देख लेना। अब आता है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, देखो अगर दो नाउन है, दो नाउन है और उसके बीच में प्रीपोजिशन है तो जो नाउन होगा वो क्या होगा, ऑलवेज सिंगुलर होगा। और जब नाउन सिल्वर, सिंगुलर होगा तो वर्ब भी क्या होगा, सिंगुलर होगा। अगर दो नाउन है और बीच में प्रीपोजिशन है तो वो किस, कैसे यूज होगा, ऑलवेज सिंगुलर। दोनों नाउन क्या होंगे, सिंगुलर होंगे, ठीक है, दोनों नाउन सिंगुलर होंगे और जो वर्ब भी यूज होगा वो क्या यूज होगा, ऐसा सिंगुलर। जैसे train after train is coming, train पर ट्रेन आ रही है, ट्रेन के बाद ट्रेन आ रही है, तो अब ये ट्रेन्स नहीं होगा, एक ट्रेन्स होगा एक ट्रेन नहीं होगा, दोनों क्या होंगे, दोनों सिंगुलर होंगे और जो वर्ब लगेगा वो भी क्या होगा, सिंगुलर। जैसे I am reading book after books, I books, अब बुक्स नहीं होगा, अब ये बुक्स नहीं होगा, क्या होगा, सिंगुलर होगा, singular. I read, I am reading book after book, ठीक है। और तो याद रखना ये रूल्स, अगर दो नाउन है और बीच में प्रीपोजिशन है तो ऑलवेज कैसे यूज होगा, ऐसा सिंगुलर। अब देखिए कुछ प्रैक्टिस है, अब आपको बताना है कि क्या सही है। जैसे बोला I request you to put sign on the paper, sentence में तो कुछ गलत लग नहीं रहा है। I request you to put sign on the paper, देखो हमसे कोई साइन मांग रहा है पेपर के ऊपर, जब पेपर क्या है, अच्छा पेपर क्या है? पेपर है थिंग्स, मतलब नाउन। हमें पेपर के ऊपर कुछ चाहिए, मतलब कुछ सामान चाहिए, ठीक है। और ये साइन क्या है? आपको पता होगा ये साइन क्या होगा, वर्ब। लेकिन जब बोला कि हमें कुछ चाहिए, put, I request you to put sign on the paper, अब ये वर्ब है और हमें चाहिए क्या पेपर के ऊपर, कुछ थिंग, तो ये साइन नहीं होगा, ये क्या होगा, सिग्नेचर होगा, ठीक है, ये हो जाएगा सिग्नेचर। अगर आपको ऐसा वर्ब यूज करना है इसको तो आप नॉर्मल बोल सकते हैं आई रिक्वेस्ट यू टू, तो ये पुट नहीं आएगा, ये पुट नहीं आएगा। I request you to sign the paper, sign on the paper, फिर ऐसे नॉर्मल होगा, ठीक है, ये पुट नहीं आएगा। जब ये बोल रहा है पुट कुछ चाहिए पेपर के ऊपर, मतलब क्या कुछ सामान चाहिए, और थिंग्स मतलब क्या नाउन, तो ये साइन नहीं सिग्नेचर होगा। लेकिन जब ऐसा वर्ब यूज करेंगे तो ये पुट हट जाएगा, ठीक है। अब देखो लास्ट ये दो number, when I enter the bedroom I saw a snake crawling on the ground. जब मैं घर के अंदर, बेडरूम के अंदर जब एंटर किया, मैंने देखा एक स्नेक क्या है, ग्राउंड पर तैर रहा था। ये सही है, बहुत सारे बच्चे एग्री भी करेंगे सही है। देखिए जैसे ही मैं घर के अंदर एंटर करता हूं तो मुझे ग्राउंड दिखाई देती है क्या? कभी नहीं। क्या यूज होगा? फ्लोर दिखता है हमें, फ्लोर, तो ये ग्राउंड नहीं होगा। When I entered the bedroom I saw snake crawling on the ground floor बोलिए या फिर क्रॉलिंग ऑन द फ्लोर बोलिए, ये सही होगा सेंटेंस, ठीक है। अब देखिए द जूरी, इसमें क्या एरर्स है? The jury are told that it's needs to be more active, jury are told that it's need to be more active. देखो यहां पर आर आएगा या, अभी मैंने आपको क्या बोला, अगर यूनिटी है तो क्या होगा सिंगुलर, अगर सेपरेशन है तो क्या होगा प्लूरल। ये जूरी को बोला जा रहा है, किसी मतलब स्पेसिफिक इंस्टीट्यूशन ऑर्गेनाइजेशन को बोला जा रहा है, जूरी को जो डिसीजन लेती है उनको बोला जा रहा है एक साथ, जूरी को, एक ही जूरी होता है ना। अगर एक स्कूल है कोई बड़ा सेंट जेवियर्स, तो सेंट जेवियर्स एक स्कूल को बोला जा रहा है, उसमें कितने बच्चे हैं क्या है उनसे मतलब नहीं है, एक स्कूल को बोला जा रहा है, मतलब एक क्या, एक यूनिटी। तो यह जूरी, एक जूरी को बोला जा, जूरी को बोला जा रहा है, जूरी को, तो ये आर नहीं होगा, ये क्या होगा, is. The jury is told that it need to be more active, ठीक है। अब देखते हैं आपके पास ये वाला, अब ये क्या है, बहुत सारे बच्चे बोलते हैं या हम लोग यूज करते हैं आजकल के अपने लाइफ में भी ये वाला वर्ड, ठीक है, अकॉर्डिंग टू मी। ये गलत है। कभी भी आपको सेंटेंस में according to me, to according to me मिले तो ये क्या होगा, आप बोलना कि ये हंड्रेड परसेंट क्या है, गलत है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू मी कभी हम लोग यूज करते हैं नॉर्मल लैंग्वेज में, लेकिन ये होता नहीं है। अगर आपको बोलना ही है, जैसे हम बोले अकॉर्डिंग टू मी Virat is the best batsman in the world, तो ये सेंटेंस पूरा गलती है, क्योंकि अकॉर्डिंग टू मी कभी वर्ड आता ही नहीं है। अगर आपको इसके जगह पर कुछ अच्छा यूज करना, क्या यूज कर सकते हैं? इन माई ओपिनियन, या फिर इन माई व्यू, या फिर एज फार, जहां तक मेरी सोच जाती है, as far as I think Virat is the best batsman in the world, ये सही है। अकॉर्डिंग टू मी कहीं भी आए तो वो गलत होगा। और चीटर वर्ड भी गलत होता है, हम लोग बचपन से बोलते हैं क्या, जीतू ये चीटर, राहुल ये चीटर, ये चीटर वर्ड आएगा ही नहीं। आप क्या बोलोगे? चीट, ये करेक्ट है, चीटर वर्ड कभी यूज नहीं होता है इंग्लिश में। और सिस्टर कजिन, कजिन सिस्टर, ये भी यूज नहीं होता है, ठीक है ना। ये सिस्टर कजिन या कजिन सिस्टर क्या होता है? कुछ नहीं होता है। अगर आपको इसको यूज ही करना है as a sister cousin sister, तो आप क्या बोल सकते हो? आप ये नहीं बोल सकते I have two cousin sister, तो ये गलत हो जाएगा। एरर्स में बहुत इंपॉर्टेंट है ये। क्या बोलोगे अगर ये दिया हो I have two female cousin, तो ये क्या है? ये हंड्रेड परसेंट क्या है? ये करेक्ट है, ठीक है। और तो इस चीज को आप अच्छे से याद रखना क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और एक बात, एब्स्ट्रैक्ट नाउन। अच्छा, एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है आप बताओ? एब्स्ट्रैक्ट नाउन किसको बोलते हैं हम लोग? एब्स्ट्रैक्ट नाउन उसको बोलते हैं, एब्स्ट्रैक्ट नाउन में तीन क्वालिटी होता है, क्या क्या? एक तो होता है एक्शन, एक क्या होता है स्टेट ऑफ बीइंग और क्वालिटी। एक्शन मतलब क्या? कुछ भी, हम हंस रहे हैं, रो रहे हैं, या ये एक्शन हो रहा है किसी कोई चीज करने का, लाफ्टर, क्राई, ये सब क्या होगा? एक्शन में आएगा, ठीक है। स्टेट ऑफ बीइंग मतलब क्या? अवस्था, हम किस, किस अवस्था में हैं, मतलब स्टेट ऑफ बीइंग, हमारा स्टेट ऑफ बीइंग क्या है? जैसे अमीर है कि गरीब है, कि हम बचपन में है कि हम जवान में हैं, जवानी है, childhood, younger, old, poor, rich, कुछ भी स्टेट ऑफ बीइंग, मेरा अवस्था क्या? क्वालिटी। क्वालिटी क्या है? मतलब उसकी क्वालिटी क्या है? वो जीनियस है कि हार्ड है कोई सामान, कि सॉफ्ट है, कि वो क्या है, फिट है, ये सब क्या हो? क्वालिटी। ये सब किसको क्या बोलते हैं? एब्स्ट्रैक्ट नाउन, ठीक है। सो उम्मीद करते हैं आज के वीडियो में बहुत कुछ आपको समझ में भी आया ही होगा। सो आज के लिए सब कोई का हाथ जोड़कर थैंक यू, ठीक है ना। और आगे मैं वीडियो बनाता रहूंगा। सबसे इंपॉर्टेंट क्या है? वर्ब प्लस एग्रीमेंट, वो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो वो मैं लेकर आऊंगा, ठीक है ना, अच्छे से।